डिवाइड बाई मतलब भाग का चिन्ह है, छः गुणा तीन। अच्छे से दिख रहा है ना, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही ना? ठीक है, माइनस टू का स्क्वायर प्लस ये ऐसे है थ्री प्लस फाइव, ये क्वेश्चन है। तो प्रिय मित्रों, आपने देखा था, मैंने आपको पढ़ाया था बोर्ड मास रूल। तो अगर हम बात करें स्टार्टिंग में, तो ये जो बोर्ड मास का मतलब होता है, बी का मतलब ब्रैकेट्स, ओ का मतलब ऑर्डर, डी का मतलब डिवीजन। बस हम अभी सिर्फ इतना ही पढ़ेंगे। तो स्टार्टिंग के जो दो लेटर हैं, अगर आप देखो तो बी है ना, लाइट बहुत कम जल रही है, मैं ध्यान नहीं दिया और तुम लोग बोल नहीं रहे हो। पूरी लाइट तो जली ही नहीं। हाँ, पूरी लाइट तो जली ही नहीं भाई। हाँ, गधों का है, तुम लोग बोल नहीं रहे हो, बिल्कुल बोल ही नहीं रहे हो। हाँ चलो, आवाज़ ठीक है ना? आवाज़ में तो कोई दिक्कत नहीं हो रही ना किसी को? अगर आवाज़ में कोई समस्या आएगी तो बता देना, बिल्कुल टेंशन मत लेना। देखो लाइट थोड़ा सा कम जल रही थी अभी तक। तुम लोग बोल नहीं रहे हो। हाँ बोलना चाहिए ना, लाइट थोड़ा कम है। आ, मस्ती भरती, मस्ती भरती नाम है आपका? अच्छा भैया ठीक है। चलो प्रीति गुप्ता जी, कमेंट आपका आ रहा प्रीति जी। आ, लवली कुमारी आपका भी आ रहा है। देखिए कुछ बच्चे इसका आंसर भी बता दे रहे हैं, छोड़ो जाने दो, पहले हम आगे बात करते हैं। अब इसके आगे अगर आवाज़ कम आएगी तो बता देना, बिल्कुल भी शोरगुल होगा तब भी बता देना, ठीक है। तो ये तीन लीटर का मतलब हुआ। तो सबसे पहले साथियों हम लोग क्या करते हैं, ब्रैकेट्स हल करते हैं, उसके बाद ओ यानी ऑर्डर वाला हल करते हैं। ऑर्डर का मतलब यहाँ हो गया जैसे कोई ये ऐसे है, अंडर रूट एक्स है, या फिर एक्स का स्क्वायर है, या फिर साइन है, कॉस है, मतलब कुछ एक्स्ट्रा जो चीज़ें होती हैं उनको हल करते हैं, ठीक है। आवाज़ हमारी सही आ रही है, एक बार मैं चेक कर लेता हूँ। अंडर रूट एक्स है, या फिर एक्स का स्क्वायर है, या फिर साइन है, कॉस है। आवाज़ सब कुछ ठीक है, आ, कोई दिक्कत नहीं है। तो सबसे पहले ब्रैकेट हल करेंगे, मतलब कोष्ठक। तो कोष्ठक तक पहुंचने के लिए जितने भी पहले जो भी दिया गया है उसको वैसे उतारते चले चलेंगे। ये ये कोष्ठक के पहले कोई भी बदलाव नहीं करेंगे और ये जुड़ के हो जाएगा पाँच तीन आठ, ठीक है। तो हमने क्या किए, कोष्ठक को हल कर लिए। अब वंदना भारती जी गुड मॉर्निंग। देखिए आगे समझिए, अब दूसरे स्टेप पे क्या होता भैया, कोष्टक तो हल हो गया, ब्रैकेट्स खत्म हो गए। अब ऑर्डर पे आते हैं, जो अंडर रूट में है या स्क्वायर में है या साइन कॉस है, अब उसको हल करेंगे। यहाँ पे समझना, तो अब हम ये स्क्वायर पे चलेंगे, ध्यान देना, ब्रैकेट्स के बाद में स्क्वायर हल करेंगे, भाग वाला तीसरे नंबर पे करेंगे इस क्वेश्चन में। ये कहता है बोर्ड मास का रूल, ध्यान से समझना। ये अब इसको हल करेंगे, पहली लाइन में इसको हल किया, जो जो जैसे हल कर रहे हैं उसको अंडरलाइन करते चल रहे हैं, ठीक है। तो भैया ये चार हो जाएगा बबुआ, और ये प्लस आठ हो जाएगा। अब ये भाग वाला हो जाएगा, क्योंकि बोर्ड मास का रूल कहता है कि सबसे पहले आप ब्रैकेट्स हल करोगे, ब्रैकेट्स के बाद आप ऑर्डर वाला हल करोगे जिसके अंतर्गत अंडर रूट में कोई जो भी नंबर होगी या स्क्वायर में होगी या साइन कॉस जो भी चीज़ें होंगी उनको हल करोगे। ये होता है आपका सीक्वेंस, ठीक है ना। आवाज़ में कोई दिक्कत होगी तो बता देना। चलो, तो हमने ब्रैकेट्स कर लिए, ऑर्डर वाला हल कर लिया। अब आता है भाग का नंबर, ये इतना करेंगे। थर्टी सिक्स में सिक्स से जब भाग करेंगे तो सिक्स आएगा, और इंटू ये थ्री और माइनस का फोर और प्लस का एट, जैसे है उनको वैसे ही उतार लिया जाता है। इसमें किसी को कोई समस्या, कोई आफत, कोई परेशानी नहीं ना। तो चलो भाई आ जाओ बाबू, आगे बढ़ते हैं। अगली लाइन में मल्टीपल करेंगे, क्योंकि ये देखो भाग के बाद यम आता है ना, यम मीन्स होता है मल्टीपल मतलब गुणा, और उसके बाद होता है एडिशन, और फिर होता है सब्सट्रैक्शन। ये सीरियल होता है, ये क्रम होता है। तो ये छः त्रिक अठारह हो जाएगा, माइनस का फोर प्लस का एट। अब जोड़ने वाला काम करेंगे। देखो यहाँ पर एक बात ध्यान देना बच्चा, एक बात ध्यान देना बाबू, कि जोड़ने में आप ऐसा नहीं करोगे कि इसको इसमें घटा दो या इसको इसमें जोड़ दो, नहीं, आठ में चार नहीं जोड़ोगे। बहुत ही ध्यान देना है। ये प्लस का अठारह है और ये प्लस का आठ है, तो ये आठ जो है ये अठारह में जुड़ेगा। एक बात को आप लोगों को ध्यान देना है, अपने दिमाग में बसा लेना है। तो बच्चा हो अठारह तो बीस छः ये कितना हो जाएगा, छब्बीस हो जाएगा बबुआ, ये छब्बीस हो जाएगा। ये प्लस प्लस जुड़ेगा, याद रखना, अठारह में आठ जुड़ेगा और माइनस का चार, इस तरह से। और नीचे जगह है तो मैं लिख देता हूँ, फाइनल में आपका कितना आएगा, बाईस चार छब्बीस ना, ट्वेंटी टू इसका आंसर आएगा। और आप लोग लिख लीजिए। पूजा कुमारी आ रहा समझ में, विशाल पाल आपको भी आ रहा ना बच्चा, किसी को कोई परेशानी नहीं ना, आवाज़ वगैरह एकदम ठीक है। देखो शुरू में लाइट थोड़ा कम थी, आप लोग बोलते नहीं हो, यहाँ कई लाइटें जलती हैं, ध्यान नहीं रहता है, तो बोल दिया करो कि हाँ भैया सारी लाइट नहीं जल रही यार, आज गड़बड़ है कुछ। चलो लिख लिए।
प्लस वाला लेंगे। हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है भाई। विशाल जी बहुत ज़्यादा कमेंट कर रहे हो आप, आप लोग इतना कमेंट ना करो। चलो लिख लीजिए, थोड़ा सा आपके पास टाइम है, दस सेकंड का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद फिर हम इसको मिटा के आगे बढ़ते हैं। बहुत जल्दी करिए, टाइम ओवर हो रहा है। एंजल सिंह मुझे भी समझ आ गया, बिल्कुल समझ में आ जाएगा, अगर आप समझने की कोशिश करेंगे तो पक्का आ जाएगा। अब हम इसको मिटाते हैं, अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। देखना ध्यान से, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिए। Next question, second number, second number question, ध्यान देना आप इधर साइड में। देखिए साथियों, अगर आपको मैथमेटिक्स नहीं आती है, गणित आपको बिल्कुल भी नहीं आती है, आपको टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि टेंशन किसी भी समस्या का समाधान नहीं है, इससे आपकी और मुश्किलें बढ़ जाएंगी। आपको सिर्फ और सिर्फ मेहनत करनी है और वो भी हम करवाएंगे। चलो अगला क्वेश्चन, सेकेंड प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। लिखो अठारह माइनस का दो और फिर ब्रैकेट के अंदर लिखो पाँच प्लस एक, लिखो फटाफट फाइव प्लस वन और फिर ये ब्रैकेट यहीं पे बंद कर दोगे बच्चा, इसका काम हो गया ख़त्म। और ये डिवाइड बाई तीन प्लस सात, इसका आंसर देखते हैं सबसे पहले कौन बता पाता है। जल्दी करें फटाफट, चलिए चलिए जल्दी करिए। साहिल राज बच्चा देर में आए हो आप, देर में आए हो तो चुपचाप पढ़ाई पे आ जाओ। अब नो गुड मॉर्निंग, नो नमस्ते, कुछ नहीं। चलो चलो फटाफट। एनीवन कोई सबसे पहले कर सकता है? सनी रजक बच्चा, सनी रजक, जय हिंद जय हिंद। देखो इधर समझो, हम जानते हैं कि बोर्ड मास रूल में सबसे पहले ब्रैकेट्स हल होते हैं, ब्रैकेट्स के बाद में ऑफ यानी कि ऑर्डर वाले, जो स्क्वायर वाले हैं, अंडर रूट वाले हैं, साइन कास, मतलब जो एक्स्ट्रा जो भी होंगे उनको हल करेंगे। अदर को आप बोलो या अदर बोलो या ऑर्डर बोलो, मतलब एक ही हुआ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे बच्चा, सबसे पहले हम करेंगे बच्चा इसमें ब्रैकेट, ब्रैकेट में भी सीरियल होता है, तो सबसे पहले ब्रैकेट में भी छोटका कोष्ठक हल करते हैं ना, तो सबसे पहले छोटका कोष्ठक हल करेंगे। तो ये इसे लगा देंगे बड़ा वाला, अठारह माइनस का दो, और ये पाँच एक हो जाएगा छः, तो ये गुणा में हो जाएगा छः और डिवाइड बाई तीन और प्लस का सात। अब क्या करेंगे बच्चा, पहली लाइन में हमने छोटा कोष्ठक खत्म कर दिया, सभी को समझ में आ रहा ना? देखो कोई डाउट होगा बिल्कुल टेंशन मत लेना, पूछ जरूर लेना, ठीक है, पूछ लेना जरूर। चलो आगे देखो, अब इसको करो, अब ये क्या हो जाएगा, अब इसको खत्म करना है, कोष्टक के अंदर जो भी बातें हैं उनको खत्म करनी है। तो कोष्टक के अंदर ऐसे है अठारह माइनस दो गुणा छः, आप सबको पता है अठारह माइनस ये हो जाएगा दो छंग बारह, फाइनल में छः आएगा। कोष्टक के अंदर कितना आएगा भाई, छः आएगा बाबू। तो छः आएगा तो ये इतने की जगह पे मैंने पहली लाइन में इतना हल किया, जो जो अंडरलाइन हो रहा है उसको समझते चलो, मतलब फाइनल में कितना आएगा भाई साहब, ये छः आएंगे। तो ये छः हो गया, ये भाग का चिन्ह तीन और प्लस का सात, इस तरह से इसको भाग करेंगे। अब बाबू इसको जब भाग करोगे भैया तीन दूने छः तो दो आएगा और प्लस सात इक्वल नौ आएगा। मुझे कुछ गड़बड़ लग रहा है क्या ये? हाँ सब कुछ ठीक है ना, लिख लो एक बार फिर से चेक कर लेते हैं, अगर चिन्ह वगैरह ठीक है तो कोई दिक्कत नहीं है। पाँच एक छः, यहाँ पे कोई चिन्ह नहीं था तो गुणा था, दो छंग बारह, देखो अठारह से बारह घटाएंगे तो छः आएगा, आ, दो सात दो नौ। आप लोग चेक कर लो भाई, सतबीर मेहरा जी आ रहा समझ में बच्चा, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही ना? एक बार चेक कर लो आप लोग, सही आ रहा है, आ, कोई दिक्कत तो नहीं ना जोड़ने घटाने में? हाँ चलो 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 आगे बढ़ते हैं, ठीक है, ओके गुड वेरी गुड, लिख लीजिए। मैं सामने से हट गया हूँ साइड में, आप लोग नोट कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। थोड़ा जल्दी करो इसको, देर नहीं करो भाई, चलो बहुत जल्दी करो, जल्दी करो, करो करो, लेकिन जल्दी करो। चलें फिर अगला लिखें। सभी के हो गए ना, चेक कर लिए सभी, सकुशल है ना, कोई समस्या तो नहीं ना? चलो ठीक है, ओके ठीक है, तो लिख लिए हैं तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। चलो भाई चलो चलो चलो, गुड। पूजा कुमारी जी हम कहीं जा नहीं रहे हैं। पिंटू पाल जी बिल्कुल ठीक है। चलो छाप लो भाई, छाप लो फटाफट, स्क्रीनशॉट ले लिया करिए। अभी जा नहीं रहे, क्लास नहीं बंद हो रही, अभी तो आगे पढ़ेंगे ना, अभी बंद थोड़ी हो रही। आज तो क्लास लेट तक चलेगी क्योंकि थोड़ा देर में शुरू हुई है। आज तो क्लास देर में भाई है भाई, अभी तो दुइये सवाल भा है, हाँ? तो दुइये सवाल में थोड़ी बंद हो जाए इससे इतनी जल्दी।
समझ में आ रहा है? जल्दी से बोलो यस। और सभी साथी इस सेशन को लाइक करें तुरंत, देर ना करें, जल्दी से लाइक कर दें फटाफट, देर ना करें, जल्दी से कर दो भाई, आपके पास दो मिनट का टाइम है। मैं अगला प्रश्न तब तक उतार लेता हूँ। आप सभी साथी फटाफट लाइक करो भाई, ऐसे मजा नहीं आ रही बाबू, ठीक है, ऐसे मजा बिल्कुल नहीं आ रही, किच्ची भी मजा नहीं आ रही। चलो अगला प्रश्न आ, लिखो छत्तीस माइनस दो, उतारो फटाफट, छत्तीस माइनस दो और ब्रैकेट के अंदर लिखो छोटका कोष्ठक लगेगा, छोटका कोष्ठक में है बच्चा twenty plus twelve divide by यानी भाग देना है किससे, चार से गुणा तीन माइनस का दो गुणा दो ब्रैकेट बंद और फिर प्लस का टेन दस। चलो इसको कर लोगे ना। देखो अभी सभी साथी इस सेशन को लाइक नहीं किए भाई, ऐसे मजा नहीं आ रही बाबू, बिल्कुल भी मन नहीं करता है फिर आगे चलने का, ऐसे मजा नहीं आएगी। आप लोग ऊपर जो मैंने सवाल किया उसका आंसर दो और इस सेशन को तुरंत लाइक करो, बिल्कुल देर ना करो, बहुत जल्दी करो, जल्दी करिए। आपके पास पाँच मिनट का टाइम है, पाँच मिनट का टाइम है, तुरंत फटाफट। हो गया? चलो गुड एंड वेरी गुड, ठीक है, ओके ओके। ये क्लास अभी लाइव है, तुरंत जुड़ जाइए। आ गए सभी भाई? दो मिनट आपके पास टाइम है, जल्दी से आप इस सेशन को शेयर करके आ जाओ अपने दोस्तों में, अपने प्यारे प्यारे गधे टाइप के जो दोस्त हैं सो रहे हैं अभी, उनको शेयर कर दो, दो मिनट में शेयर कर दो, उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। हो गए सभी को शेयर? भाई देखो हर कोई करेगा, और आप लोग जो करके आए हैं वो आंसर बताएं, जो शेयर करके आ गए आंसर बता दें जल्दी से, शर्माए नहीं, बिल्कुल शर्माओ नहीं, केवल उत्तर बता दो बस, हम आगे बढ़ते हैं। सिर्फ दो मिनट मैंने आपसे मांगा है बस, उससे ज़्यादा तो मैंने मांगा भी नहीं। चलो ठीक है, ठीक है, सब कुछ मस्त है एकदम, कोई दिक्कत नहीं है। आ, मैंने सोचा खुद मैं भेज देता हूँ दो चार को, आ, कभी कभी दिक्कत हो जाती है देर में आने से, है ना। चलो ठीक है। देखिए अब ये प्रश्न पे जो भी लिखा है वो आप तो क्लियर देख पा रहे हैं, क्या कहता है यहाँ पे। अगर कोष्ठक की बात करें तो छोटा कोष्ठक लगा है, उसके बीच में बड़ी कहानी है, बड़ा लंबा सा है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होता भैया, छोटा कोष्ठक ही हल करना होता बाबू। क्या करना होता है, छोटा कोष्ठक पहले हल करना होता है। हाँ कितना राजवंशी जी गुड मॉर्निंग भैया, गुड मॉर्निंग बाबू, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। चलो आगे समझो।
तो छोटा कोष्ठक सबसे पहले हल करेंगे, लेकिन छोटा कोष्ठक के अंदर भी बड़ी कहानी है। अगर आप ध्यान से देखो प्यार से, तो छोटका कोष्ठक के अंदर बड़ी कहानी है। कहानी का मतलब इसके अंदर भी सब कुछ है, जोड़ घटाना गुणा भाग सब कुछ है, बहुत कुछ है। तो हम सबसे पहले भाग करेंगे, इसमें भाग करेंगे तो ये ट्वेंटी प्लस ये भाग करो जल्दी से, ट्वेल्व में फोर का भाग करो कितना आएगा? हाँ ट्वेल्व में फोर का भाग करो, आप सभी को पता है भैया कि ट्वेल्व में फोर का जब भाग करेंगे बबुआ तो चार तिहाई बारह, तीन आएगा। और ये मल्टीपल का चिन्ह ऐसे, और ये तीन ऐसे उतार लेंगे, माइनस का दो गुणा दो, ये बंद हो जाएगा और प्लस का टेन। मतलब हमने क्या किया, पहली लाइन में भाग कर लिया। लेकिन क्या ये ठीक है? पहले स्टेप में ब्रैकेट हल करते हैं तो हम एक काम करेंगे, देखो अगर ऐसे करेंगे तो ये ब्रैकेट वाला ही काफी लंबा खिंच जाएगा, आप समझ रहे हो कि नहीं? ये कोष्ठक वाला काफी लंबा खिंच जाएगा। तो हम एक काम करते हैं, इसको एक बार में हल करेंगे। ब्रैकेट में जो चीजें हैं इनको नीचे लाके हल कर लेते हैं, फिर ऊपर लाके लिख देंगे, क्योंकि हमें जो ये कोष्ठक है छुटकाना, इसके अंदर जो दिया गया उन बातों को एक बार में हल कर देना है। अगर एक बार में नहीं करेंगे तो ऐसे तो बड़ा लंबा हो जाएगा, फिर कई बार करना पड़ेगा। तो हम एक काम करेंगे, ब्रैकेट में क्या क्या दिया देखो, twenty plus twelve divide by four into three minus two into two. तो पहले ब्रैकेट की ये सारी कहानी हल करके फाइनल आंसर मुझे बता दो और मैं ले जाके उस पर चिपका दूं इसको। बस ऐसे नहीं करेंगे बार बार, नहीं तो ये काफी लंबा हो जाएगा। देखो समझो, ये पूरा हल कर लो, कोष्ठक के अंदर इतना मटेरियल है, इसको हल करके लाके यहाँ रख दो। तो ये हो जाएगा भाई साहब आपका ये ट्वेंटी और प्लस ये चार तीन बारह, तीन हो जाएगा, गुणा तीन माइनस दो गुणा दो। इसमें किसी को कोई आफत तो नहीं है ना, कोई परेशानी नहीं। अब गुणा कर लो, इसको ले जाके ऊपर रखेंगे, फाइनल में जो आएगा कि नौ माइनस चार, अब क्या होगा, जुड़ेगा, प्लस प्लस जुड़ेगा, उनतीस माइनस चार बराबर आएगा पच्चीस। कितना आएगा भैया, पच्चीस आएगा ना बाबू ये, हाँ प्रतिभा केसरवानी, ठीक है बिल्कुल सही, पच्चीस आएगा। तो यहाँ पे कुछ नहीं है तो गुणा का चिन्ह लगाएंगे और ये हो जाएगा पच्चीस। और ये कोष्ठक के बाहर दस था, देखो यहाँ पे इसको मत भूलना भाई, छोटा सा है तो क्या भूल जाओगे, नहीं भूलना नहीं, बड़ा काम का है, बस हो गया ये, समझ गए ना आप। देखो यहाँ पे यही तो आपको समझना है, जो भी कोष्ठक की चीजें थी उसको यहाँ लाके मैंने हल किया और ऊपर ले जाके वहां पे ढकेल दिया। हाँ मतलब बोल दिया कि भाई यहीं बैठ जाना तुम, यहाँ से हिलना नहीं अब। चलो।
आगे समझो, अब हो गया, हमारी बड़ी बड़ी मुसीबतें दूर हो गई, जितनी भी झंझट वाली थी वो हो गई। अब मल्टीपल करेंगे, छत्तीस माइनस ये पच्चीस दूना पचास और प्लस का दस जोड़ेंगे। छत्तीस में कितना जोड़ेंगे, जोड़ लो, चलो फिर बताओ, अगर कोई डाउट होगा तो बता देना, ठीक है, टेंशन मत लेना। ये छत्तीस में दस जोड़ेंगे भैया, छत्तीस से दस हो जाएगा छियालीस माइनस का पचास, तो ये माइनस का चार आएगा। कितना आएगा, माइनस का फोर आएगा। लिख लो, स्क्रीनशॉट ले लो, अगर कोई डाउट है तो बता देना। पंकज यादव जी ठीक है बच्चे, पंकज जी बहुत अच्छे, काफ़ी कोशिश कर रहे हो आप, ठीक है ठीक है ठीक है, वेरी गुड। विकास, सतवीर, हाँ ठीक है, बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड। चलिए क्वेश्चन कहाँ से आया था, ये कहाँ से मिला था ये, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, नो प्रॉब्लम। चलो, लेकिन मैंने तो इसको कुछ ज़्यादा ही शार्ट कर दिया ना, हाँ कुछ ज़्यादा ही शार्ट कर दिया, बाकी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहते तो कोष्ठक वाली बातों को बार बार भी हल कर सकते थे कई बार में, लेकिन हमने एक ही बार में करवा दिया, ठीक है। चलो आपको समझ में आ गया ना। भूपेंद्र यादव, पिंटू कश्यप, विकास, सतबीर, सभी को आया समझ में? बुझा रहा ना बच्चा लोग कि नहीं बुझा रहा भाई? चलो आगे बढ़ते हैं, ये हो गया। देखिए साथियों, ये क्लास का जो टाइम है प्रत्येक सुबह नौ बजे से लाइव हो, सॉरी शाम को नौ बजे से, मतलब रात में नौ बजे से लाइव होता है और सुबह पाँच बजे से लाइव होता है। रात का तो ऐसे लगभग टाइम पे शुरू हो जाता है, सुबह कभी कभी थोड़ा लेट हो जाता है दस पाँच मिनट, तो आप लोग बिल्कुल टेंशन मत लिया करो कि यहाँ का लेट हो गया पाँच मिनट, बस इंतजार कर लिया करो। PVR Study के और भी वीडियो होते हैं उनको देख लिया करो। हाँ वैसे हमारी कोशिश होगी लेट नहीं होगा, सुबह भी एक भी मिनट लेट नहीं होगा। चलो इतने हो गए, और भी लिखो, अगला सवाल लिखो। वंदना भारती आएगा, बिल्कुल आएगा, दौड़ के आएगा, लेकिन आप कोशिश करोगे तब आएगा ना। क्वेश्चन नंबर चार या पाँच नंबर है ये, लिखो पच्चीस माइनस बड़का ब्रैकेट बनाओगे ट्वेल्व और फिर माइनस ये मझलका कोष्ठक बनाओगे। मझला कोष्ठक जान रहे हो ना, समझ रहे हो ना आप लोग?
उसके बाद क्या है भाई, ये बड़ा खतरनाक लग रहा है, five plus one eight eighteen, ठीक है, और प्लस एक छोटा कोष्ठक बनाओगे जिसके अंदर में आप लिखोगे चार धन पाँच माइनस तीन। क्या लिखोगे? चार धन पाँच माइनस तीन। अब इन सारे कोष्ठक की जो गेट है वो बंद कर दोगे, फटाफट खटाखट बंद कर दोगे, ठीक है। सालू पाल जी, सालू पाल आ रहा कुछ समझ में? देखो अब इनके कोष्ठक ऐसे ही बंद कर दिए जाएंगे, गेट बंद हो गया। आप लोग ये बताओ क्या आप इसका आंसर निकाल लोगे? चलो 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 चलो, रेडी रेडी रेडी। भाई काय को बलर हो रहा है भाई? हाँ, मार्कर में थोड़ा सा स्याही भर देता हूँ मैं, आप लोग ट्राई करो। कितना आएगा? Sakshi Singh, DElEd third semester का लाइव। देखो भैया इस समय डीएलएड का लाइव तो नहीं हो रहा है, लेकिन वीडियो उपलब्ध है। आप PVR Study का एप्लीकेशन डाउनलोड करिए अपनी मोबाइल में प्ले स्टोर से, और उसमें थर्ड सेमेस्टर फोर हर एक सेमेस्टर का पूरा कोर्स है, जाके कोई भी कोर्स में इनरोल करिए, प्रत्येक है, मिल जाएगा। अनिल raj मोटिवेशन जी, ठीक है अनिल raj जी। अब चलो आगे समझो साथियों, हमें पता है कि सबसे पहले हम ब्रैकेट हल करते हैं बोर्ड मास रूल में, और ब्रैकेट में भी ब्रैकेट का भी सीरियल होता है, सीक्वेंस से करते हैं, पहले छोटा फिर मझला और फिर बड़ा। लेकिन कहीं कहीं अगर रेखा कोष्ठक दिया है तो रेखा कोष्ठक सबसे पहले हल किया जाता है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। पच्चीस ऐसे लिख देंगे जैसे है, माइनस बड़ा कोष्ठक में प्रवेश करेंगे ट्वेल्व माइनस, ये मझला कोष्ठक ऐसे लगा लेंगे। अब हम कहाँ चलेंगे पता है? छोटका कोष्ठक के पास, ये यहाँ है, वहाँ तक की जो भी गिनती है उनको इज्जत के साथ वैसे लिखते चलेंगे। अब ये पाँच चार नौ, नौ में से जब तीन घटाओगे बच्चा तो छः आएगा बबुआ। ये लो, ये हो गया, इसकी मुसीबत दूर हो गई। समझ गए ना? इसमें किसी को कोई समस्या है तो बता देना, इतना सब ठीक है। आगे बढ़ेंगे। अब फिर फिर दूसरे नंबर पे किसको हल करते हैं? देखो याद रखना, ये कोष्ठक है चार प्रकार के। ये आपका मझला कोष्ठक है, ओ सॉरी यार बड़का है, ये आपका मझला कोष्ठक है, ये आपका छोटा कोष्ठक है, और ये आपका रेखा कोष्ठक है। अगर सीक्वेंस की बात करें, रेखा मतलब ये सीधा सीधा होता है, तो सबसे पहले इसको हल करते हैं, दूसरे नंबर पर इसको हल करते हैं, तीसरे पर इसको करते हैं, और इसका नंबर सबसे बाद में आता है चौथे नंबर पे। ये सीरियल याद रखना, ठीक है, ये सीरियल सभी बच्चे याद रखना। इसमें कोई दिक्कत है तो बता देना भाई। विशाल यादव जी गुड मॉर्निंग भैया, गुड मॉर्निंग बच्चा, good morning. Simran Yadav good morning, ठीक है। चलो कैलाश, भूपेंद्र, देखिए समझिए, तो सबसे पहले इसको करते हैं, इस कोष्टक को, फिर दूसरे पे ये आता है, तीसरे पे ये, चौथे पे ये। तो हमारे पास रेखा कोष्टक तो था नहीं इसमें कहीं, लेकिन ये छोटका वाला था, तो ये फिर ये फिर ये, हमने छोटा कोष्टक पूरा कर दिया। अब मझला करेंगे, तो ये ट्वेल्व ऐसे लिख देंगे, माइनस, इनके बीच में देखो जो भी गिनती है सब प्लस में है, क्यों है ना प्लस में, तो सबको जोड़ दो भैया, जोड़ दो बबुआ इनको। ये कितना हो जाएंगे, छः पाँच ग्यारह, अठारह दस अट्ठाईस एक उनतीस, ये आएगा फाइनल में उनतीस। क्यों, इसमें किसी को कोई दिक्कत है तो बता दो, बोलो जल्दी बोलो, फटाफट बोलो, फटाफट बोलो। उनतीस आएगा ना, आएगा ना। चलो तो ये पच्चीस और माइनस, देखो इसको घटाओगे बच्चा, हमें पता है कि ये उल्टा घटेगा, ये ऐसे ही, ये सात आएगा, ये एक, मतलब सत्रह आएगा, माइनस में सत्रह आएगा ना, किसमें आएगा, माइनस में सत्रह आएगा। अंजू जी देर में आ रही हैं आप, काफी देर में। चलिए तो माइनस का सत्रह, आपको पता है अगर माइनस इसके पहले भी लगा, अंदर में भी माइनस है तो प्लस हो जाता है। क्यों भैया, यही बात है ना सही, कि कोई डाउट है तो बता देना। तो सत्रह कितना हो जाएगा प्लस में, मुझे कुछ गड़बड़ लग रहा है इसमें, क्यों, अंदर के चिन्ह प्लस हो जाएंगे ना, तो इसके अकॉर्डिंग तो ये बयालीस आएगा यार, लेकिन मुझे कुछ गड़बड़ लग रहा है। आप लोग एक बार चेक कर लो, तो एक बार चेक कर लो, ठीक है ना। Archana Rai ji good morning, good morning भाई, गुड मॉर्निंग सभी को, गुड मॉर्निंग। लिख लीजिए आप लोग, एक बार चेक करिए, अगर कोई दिक्कत कहीं लगती है तो बताओ। मुझे लग रहा है ये कहीं गड़बड़ हुआ है, नहीं गड़बड़ नहीं है ना, क्या लग रहा है कहीं मिस्टेक है क्या? ठीक है सब कुछ ठीक है, एक बार हम फिर से चेक कर लेते हैं करना क्या है, सब कुछ तो हमारे हाथ में है।
विशाल जी देखो ऐसे मौके का फायदा ना उठाओ बच्चा, इतने बेवकूफ़ तो नहीं है हम लोग। देखो सबसे पहले ऊपर हमने क्या किया, छोटा कोष्ठक हल किया, ये दोनों प्लस प्लस जोड़ा चार पाँच नौ, इसमें से तीन घटाया तो छः आया, इतना ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। दूसरे नंबर पे हमने मझला कोष्ठक का सोल्यूशन किया, इन सबको जोड़ा अठारह पाँच तेईस, तेईस छः उनतीस, ये उनतीस आया और इसको मैंने ऐसे लिख लिया सिंपल सा, कोई इसमें कोई समस्या कोई डाउट कुछ भी नहीं ना। चलो उसके बाद हमने जब इसको हल किया, इसको जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये सत्रह आएगा, सत्रह मैंने लिख लिया। लेकिन यहाँ पे एक स्टेप मैं आपको थोड़ा और दिखाना चाहूँगा, जो लोग कंफ्यूजन में हैं वो समझ लें कि बच्चा हो ये माइनस रहेगा और इसका फाइनल आंसर आएगा ये से माइनस सत्रह। ये कोष्टक लगाएंगे इस चिन्ह को सुरक्षित रखने के लिए, तो ये पच्चीस धन सत्रह और बराबर आएगा बयालीस। लेकिन ये नीचे कोष्टक लगा के इस तरह से लिखना थोड़ा सा आज अलग है, मतलब अजीब है, ऐसा नहीं करना आपको, क्योंकि ये मतलब फिर से कोष्टक का जन्म हो जाएगा यहाँ पे, समझ गए ना। तो ये इतना आएगा, कितना आएगा, फोर्टी टू आएगा। आपको इसको एक ही काम करना है, डायरेक्टली यहाँ पे करना है। ये तो समझाने के लिए मैंने लिख दिया, आप प्लस सत्रह लिखोगे और डायरेक्ट फोर्टी टू लिखोगे। समझ रहे हैं ना सभी? किसी को कोई डाउट है तो बता देना, मैं सामने से हट जाता हूँ, आप लोग इसे लिख लो, नोट कर लो और छाप लो। ओके, सब कुछ ठीक है ना? चलिए लिख लीजिए जल्दी जल्दी से, देर मत करिए। जितने भी नए साथी आए हमारे, वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें भैया, जिससे कि पढ़ सके बाबू, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करना आपकी जिम्मेदारी है, तुरंत कर लें, अभी कर लें, जिससे कि आप पढ़ सकें घर बैठे और बिल्कुल फ्री पढ़ सकें, ठीक है। वंदना भारती कह रही कि सत्रह कैसे आया। वंदना भारती उनतीस से बारह घटाओ, देखो कितना आएगा। उनतीस से दस घटाओगी उन्नीस आएगा, उन्नीस से दो घटाओगी सत्रह आएगा। उनतीस से बारह घटा लो, ट्वेंटी नाइन से ट्वेल्व को सब्ट्रैक्ट करके देख लो कितना आएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। अनिल जी कह रहे हैं कि आप पढ़ाइए और मेरे को ना आए, ऐसा हो नहीं सकता। जी बिल्कुल नहीं, ये हो नहीं सकता। और आगे आगे तो तुम लोग काफी समझदार हो। चलो बताओ। अच्छा एक बात ये बताओ, इसमें से आज कौन कौन ऐसा है जो पहले दिन आया है क्लास में? है कोई ऐसा नया नबीला? हाँ, अरे नया नबीला ही नहीं, नया नबीली भी है कोई का। चलो बताओ, वैसे मुझे लग रहा है सब पुराने हैं, कुछ नए लग रहे हैं, तो जितने नए साथी हमारे वो चैनल सब्सक्राइब जरूर करेंगे, जिससे कि हर दिन पढ़ सकें, एवरी डे। और नाइट को भी क्लास होती है नौ बजे से, तो याद रखना, बिल्कुल भी टेंशन ना लेना। मैथ नहीं आती ना, हम गारंटी के साथ सिखाते हैं मैथ, बस रेगुलर पढ़ना, ठीक है। कुलदीप कुमार बोल रहे हैं हाँ। अंशिका जी के पी जी गुड मॉर्निंग। सुमित सिंह बोल रहे हैं हम भी नए हैं। अभिषेक कुमार यादव, पूजा कुमारी, मतलब तुम सब लोग नए हो गए। हाँ, तो पुराने वाले हमारे कहाँ चले गए? महुआ भी नहीं गए हैं का? महुआ जानते हो? मुझे लग रहा है इसी महीने में आता है ना, शायद होली के टाइम पे आ जाता ना लगभग। हाँ चलो आगे बढ़े, ठीक है। प्रजापति देवेंद्र कुमार, ठीक है भैया, ठीक है। रविशंकर, राज यादव, सभी के कमेंट हमें दिख रहे हैं। चलिए फिर आगे देखते हैं। अब आगे देखो, समझो इधर साइड में अगला एक और भी क्वेश्चन यहाँ पे देखो, क्वेश्चन नंबर छः सात आठ कुछ भी डाल दो, आठवां नंबर है ये, सातवां मैंने लिख दिया है। जितने भी पुराने हैं वो सभी क्लास को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो जरूर कर लें, ठीक है ना बच्चा। ये विक्की रेक्स पूछ रहे हैं क्या तैयारी करवा रहे हैं। आ, बच्चा देखो ये सबके लिए है, जिनको भी मैथ सीखना है सबके लिए है, मैथ की तैयारी करवाई जा रही है। हाँ चलो ठीक है। काजल सिंह ठीक है। अब आप लोग पुराने हो गए, अब चलो आप मत कहना कि हम नए हैं। माइनस ये लिखो ट्वेंटी नाइन, नोट करो फटाफट। अब नए पुराने सब एक हो गए, आप लोगों का मीटअप हो गया। चलो थर्टी प्लस सिक्सटी सिक्स भाई छापने दो यार, और plus twenty four minus two, twenty four minus का टू। चलो इसका आंसर कितना आएगा बताओ, जल्दी करो फटाफट, कितना आएगा? कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती और कुछ किए भी नहीं हुई जय जयकार नहीं होती, लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती। तो भैया लहरों से डरना नहीं है, उनको चीरते हुए फाड़ते हुए आपको आगे निकलना है और आगे बढ़ना है और सबसे आगे जाना है। चलो जल्दी से बता दो कितना आएगा। चंचल कुमार गुड मॉर्निंग बच्चा, लेकिन अब बहुत गुड मॉर्निंग कर लिए तुम, चुपचाप आंसर बता दो नहीं पिटाई होने लगेगी अब। चलो फटाफट जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी करो, फटाफट जल्दी करो। देखो इधर आ जाओ फटाफट। देखो ये बोर्ड मास का रूल मैंने पढ़ाया आपको, आप सभी काफी अच्छे बच्चे हैं, सुंदर सुंदर हैं। देखो समझो, अब ब्रेकट इसका मतलब होता है, क्या होता है ब्रेकट? ओ का मतलब होता है ऑर्डर और डी का मतलब डिवीजन, एम का मल्टीपल, ए एडिशन या सब्सट्रैक्शन। तो यहाँ पे ब्रेकट है कहीं क्या? ब्रेकट कहीं दिख रहा है क्या? दिख तो रहा है, कोष्टक दिख रहा है। कितने कोष्टक हैं बच्चा यहाँ पे? कोष्टक तो कई हैं बबुआ। कितने कोष्टक हैं? देखो समझो समझो, यहाँ पे मझला कोष्टक भी है, छोटका कोष्टक भी है। तो सबसे पहले हम छोटका कोष्टक तक चलेंगे। छोटका कोष्टक सबसे पहले हल करते हैं। तो ये थर्टी फोर माइनस, ये ट्वेंटी नाइन माइनस, ये थर्टी प्लस सिक्सटी सिक्स और प्लस के आगे आगे जहां पे मैंने अंडरलाइन किया ना, उसको सबसे पहले हल करना है, क्योंकि वही मुख्य था इसमें का। ठीक है, आप समझो। तो भैया चौबीस से दो घटा लो बबुआ, सबको पता है कि चौबीस से दो घटाएंगे तो क्या आएगा, हर कोई जानता है, गधे भी जानते हैं। हाँ भाई, मैं आपको नहीं बोल रहा हूँ कि आप गधे हो, चलो हम अपने आप को ही मान लेते हैं, कुछ तो होगा ना। चलो इसको सबट्रैक्ट करोगे तो ट्वेंटी टू आएगा और ये कोष्ठक बंद, बस, ठीक है ना। और हाँ, ये कोष्ठक ध्यान देना, ये हम थोड़ा जल्दी में बना देते हैं। ये वर्टिकल मतलब ये ऐसे आके ऐसे मुड़ना चाहिए, ध्यान से समझना। चलो अब आगे देखो, पहला स्टेप में हमने क्या किया, सबसे छोटा कोष्ठक हल कर लिया। दूसरे स्टेप में हम क्या करेंगे, मझला कोष्ठक हल करेंगे और फिर तीसरे में बड़का करेंगे। तो चलो आपकी थोड़ा बड़ा खींच देते हैं इसको, थोड़ा बड़ा हो जाएगा आपकी बार ये माइनस। देखो इसके अंदर क्या करोगे, ये प्लस है, ये प्लस सब प्लस प्लस, कितना आएगा जरा ये बताओ फाइनल करके कितना आएगा भैया। इनको जोड़ लो बबुआ, सब जुड़ जाएंगे। आपको पता है ये दो छः आठ, कितना आएगा आठ, ये दो और छः आठ तीन ग्यारह। अरे यही करना है बच्चवा, ये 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 आठ छः तीन नौ दो ग्यारह। सभी को समझ में आ रहा ना? नहीं समझ में आएगा बिल्कुल टेंशन मत लेना, हाँ ठीक है, बिल्कुल टेंशन मत लेना। राशिद दिलवाला सब मिलेगा बाबू, नंबर दिख रहा है ना, नंबर ले लो, ले लो, संपर्क करना भी बाद में। चलो तो ये हो गया खत्म, मझला कोष्ठक भी खत्म हो गया। अब क्या बच रहा है, ये थर्टी फोर माइनस ट्वेंटी नाइन से वन वन एटीन घटा लो बचवा, तो ये घटेगा है नहीं, हाँ ये ऐसे होगा ऐसे। चलो कितना आएगा जरा कोशिश करके बता दो कितना आएगा। अरे एक बार ट्राई कर लो ना यार, रोका किसने है तुमको, हाँ पकड़ा कौन है, पहले डर जाते हो नहीं आएगा नहीं आएगा, अरे आएगा कहीं नहीं, इसकी मौसी भी आ जाएंगी, तुम बुलाओ तो सही। देखो अठारह से नौ गया नौ, और ये कितना बच गया दस, दस से दो गया आठ, एटी नाइन।
एट्टी नाइन, जरा सोचिए अगर ये एक सौ उन्नीस होता और हम तीस घटाते, हाँ ठीक तो है फिर। अच्छा ठीक है, ये एटी नाइन आया ना, एटी नाइन में हम ट्वेंटी नाइन ऐड कर दें, हासिल एक आठ दो दस ग्यारह, ठीक है। तो बच्चा कितना आएगा, ये एटी नाइन आएगा बबुआ, ये मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा कर दिया। एटी नाइन से घटा लो बच्चा, थर्टी फोर घटा लो, क्या एटी नाइन से थर्टी फोर घटा लो, मतलब खोपड़ी फोड़ लेने का मन करता है। कुछ ऐसे ऐसे गधे टाइप के बच्चे हैं जो कुछ नहीं करते हैं, बस सोचते हैं कि अभी लिखेंगे तो हम छाप लेंगे, लिखेंगे तो छाप लेंगे। भाई ऐसा ना करो यार, एटी नाइन गलत है, ये ये माइनस में आएगा भैया, ये माइनस में आएगा। क्यों? क्योंकि पहली गिनती छोटी है, दूसरी गिनती बड़ी है, यानी माइनस वाली गिनती अगर बड़ी होती है तो आंसर किस में आता है, माइनस में आता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, बिल्कुल जाना नहीं, जिनका एग्जाम है, जिनकी कोई परीक्षा हो रही, उनको कॉलेज जाना है, स्कूल जाना, वो चले जाएं, आएंगे तो फिर से देख लेंगे, उनके लिए हम वीडियो उपलब्ध करवा देंगे। बाकी कोई क्लास छोड़ के नहीं जाना, पानी नहीं पीना जब तक पढ़ नहीं लेना, ठीक ना। कुछ त्याग करोगे ना लाइफ में तभी कुछ मिलेगा, ये नहीं कि खाते पीते ढकेलते रहो तो नींद आएगी बहुत मस्त, इसलिए थोड़ा अपने आप को बदलो। चलो तो ये चौंतीस ब्रैकेट खुलेगा, अंदर माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा, जोड़ लो, नौ चार तेरह हासिल एक, आठ तीन ग्यारह और ग्यारह एक बारह, वन टू थ्री चवन्नी गिरी, और आगे आगे तो तुम लोग जानबे करते हो। चलो नेहा यादव आ रहा समझ में, राज यादव, सुनील कुमार, अमरेश कुमार, हिमांशु कुशवाहा, अंकित, देव दुबे, शिवांगी दुबे, और कौन है भैया, पंकज, अभिषेक, अनुष्का, अंशु शर्मा, ठीक है भैया, सभाजीत यादव ट्यूशन जा रहे हैं, ठीक है कोई बात नहीं, जाओ ना यार, जिसको जहां जाना है जाओ फटाफट, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हाँ जिनको टाइम है वो जरूर देखें। चलो हो गया। बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो बहुत से ट्यूशन करते हैं, खूब घूमते हैं, हर जगह पका के आ जाते हैं, कहते हैं सर जी कहीं समझ में नहीं आ रहा है, तो उनको हम समझाते हैं, ठीक है। तो दिक्कत मत लेना, अगर कहीं नहीं समझ में आएगा तो यहाँ पे समझ में जरूर आएगा। कोई कह रहा है एक बार फिर से समझा दो भैया, उनका नाम क्या है? आ, उनका नाम है अंकित शर्मा। अंकित जी देखो इधर साइड में, अंकित जी इधर साइड में देखो बबुआ, हमारी कोशिश है कि हर किसी को आए, हर किसी को आए। देखो ये जो बोर्ड मास का रूल है ना, ये बड़ा ही खतरनाक है, ऐसे है, इससे समझना पड़ता है। बी का मतलब होता ब्रेकट, यानी ब्रेकट हम सबसे पहले हल करेंगे, दूसरे का नंबर पे ओ, तीसरे पे डी, और चौथे पे एम, पांचवें पे ए और छठवें पे एस। यानी कोई अगर इस तरह के क्वेश्चन है जिसमें ढेर सारी फंक्शन एक तरह दिए हैं, जैसे जोड़ना भी है, घटाना भी है, गुणा भी है, भाग भी है, स्क्वायर भी है, रूट भी है, साइन कॉस भी है, ब्रैकेट भी लगे हैं, तो उनका सीरियल होता है, सीक्वेंस होता है। ऐसे समझ लो आ, जैसे किसी भंडारे की आ, में लाइन लगाया हो जहाँ लंगर मिलता है, तो उसमें क्या होता है, लोग लाइन से खड़े होते हैं ना, सीरियल से, पहले आगे वाले को मिलेगा, फिर दूसरे के को मिलेगा, फिर तीसरे के को मिलेगा। अब जिनके दिमाग में इससे ना घुसा हुआ ऐसे समझ लें, आपने एटीएम देखा होगा, बैंक देखी होगी। अभी हमारे देश में तो पिछले कई साल से लाइन ही लगती आई है। आधार कार्ड बन रहा था, लोग लाइन लगा रहे थे ना, लंबी लंबी बड़ी बड़ी। इसके बाद नोटबंदी हुई थी, लोग बड़ी बड़ी लाइन लगा रहे थे। तो लाइन का मतलब समझ रहे हो भाई, सीरियल से, सीरियल से एक तरफ से। तो वैसे इनकी क्या लाइन लगी है, इनको सीरियल से सीक्वेंस से हम लोग हल करते हैं, ब्रेकट से हल करते हैं। पहले ब्रेकट्स में भी सीरियल होता है, उसकी भी लाइन होती है। सबसे पहले रेखा कोष्ठक, फिर छोटा कोष्ठक, फिर मझला कोष्ठक, फिर बड़ा कोष्ठक। तो इसमें क्या है, इसमें ब्रेकट था, कौन सा कोष्ठक था भैया, एक छोटका कोष्ठक था, एक मझला था, एक बड़ा था, तीन कोष्ठक थे। तो हमने क्या किया, हमने क्या किया, मझलका कोष्ठक पे फोकस किया। raj यादव को पांच मिनट के लिए होल्ड कर दिया गया, इन्होंने बहुत डंडा कर दिया। मैसेज नीचे चल रहा है पीले कलर में, देखो डिस्टर्ब ना किया करो। हाँ पांच मिनट बाद आओ अब तुम, चलो। तो सबसे पहले हमने क्या किया, छोटा कोष्ठक हल किया, छोटा कोष्ठक को हल किया। तो यहाँ पे देखो 24 से 2 को सब्ट्रैक्ट किया, 24 से 2 को घटाया, 22 आ गया, यहाँ पे लिख दिया। अब यहाँ पे कहीं छोटा कोष्ठक नहीं है, दूसरी लाइन में देखो, दूसरी लाइन में कहीं छोटा कोष्ठक अब नहीं बचा है। फिर हमने क्या किया, मझला कोष्ठक को हल किया, मझला कोष्ठक को हल किया। मझला कोष्ठक का मतलब ये, ये जहाँ पे हमारा हाथ दौड़ रहा है, ये सेकेंड लाइन में इसको किया, इसको पूरा ये, तो इसको जब हमने जोड़ा सबको तो 118 आया, इसको ऐसे लिख दिया। तीसरी लाइन में हमने क्या किया बच्चा, थोड़ा ज़्यादा नज़दीक लिख दिया हूँ मैं, ये बड़का कोष्टक को ख़त्म किया, इनका हिसाब किया तो माइनस का एट्टी नाइन आया, और फिर लास्ट में फाइनल में देखो ये आ गया उत्तर। समझ गए ना सभी, समझ गए ना? अगर कोई डाउट है तो बता देना, टेंशन मत लेना, ठीक है। आ, भाई रॉबिन कुमार, रॉबिन कुमार सबके लिए है बाबू, ये एमटीएस के लिए भी है, एसएससी जीडी के लिए भी है, एनटीपीसी ग्रुप डी सबके लिए है, जिनको भी मैथ नहीं आती है सबके लिए है। कोई कह रहा माइनस आएगा, अरे गधा माइनस नहीं आएगा, ये अंदर में माइनस है, बाहर भी प्लस हो गया तो सब प्लस है तो माइनस नहीं आएगा, उत्तर प्लस ही आएगा, माइनस नहीं आएगा। समझ गए ना आप लोग? अगर कोई डाउट है तो बता देना। देखो इसके पहले मैंने बहुत कुछ पढ़ा दिया है, आज ही आपका सीक्वेंस से क्लास चल रही थी तो छठवीं क्लास थी, वैसे ये क्लास तो रात में होनी थी, लेकिन मैंने सुबह ही पढ़ा दिया आज, थोड़ा जल्दी आ गए हम लोग, है ना। ये वाली क्लास रात में होनी थी।
आप लोग मुझे ये बताओ, सभी जल्दी से कमेंट करके समझ में आया? झूठ नहीं बोलना, बिल्कुल बिल्कुल दिल से बोलना। सभी जिनको आया समझ में यस, जिनको नहीं आया नो, बिल्कुल बोल दो प्यार से, टेंशन मत लेना। चलो आया समझ में यस या नो? अंकित जी क्या डाउट है बच्चा? सचिन क्या मुसीबत है? सोनू भाई, पंकज यादव सबसे पहले कमेंट कर रहे हैं यस। पंकज जी ठीक है, धन्यवाद आपको जो आपने समझा कम से कम। सुनील, एंजल सिंह, गेमिंग वाईटी, वंदना, अरे फटाफट बताओ तुमको पकड़ा कौन है? हाँ कुछ तो ऐसे शर्मा रहे हैं जैसे लग रहा है कि मतलब नए नबीली दुल्हन भी इतनी ना शर्माएगी जितना तुम लोग शर्मा रहे हो भाई कमेंट करने में। मैंने पूछा अगर तुम्हारे खोपड़ी में थोड़ा बहुत घुसा, थोड़ा बहुत हल्का भी समझ में आया तो यस बोलो, नहीं आया तो नो, इसमें जाता क्या है। चलो ठीक है, ठीक है बच्चे, वेरी गुड। दिनेश जी ठीक है, अंकित अर्पित, पूजा कुमारी, संजय सिंह, चंदन कुमार, रविशंकर, वंदना, अंकिता, अंजू, कृष्णा, राहुल। और एक ही बार बोलो, मतलब कुछ ऐसे हैं जो चुप रह नहीं सकते हैं और कुछ ऐसे हैं जो बोल नहीं सकते हैं। जो बोल रहे हैं वो डंडा करें, यस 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 आठ बार बोल रहे हैं, और जो नहीं बोल रहा है एक बार नहीं बोल रहा है। यही तो असामान्यता हमारे देश को ले डूब रही। संतोष कुमार पहले पढ़ाई कर लो भैया। कृति जांगरा ठीक है, अर्पित मिश्रा, देखो बच्चा अगर टाइम दोगे तो आएगा, ये मेरा कान दर्द करने लगता, बड़ा भारी है, इसको हम फेंक देंगे। पहले जो था ना कलर वाला वो काफ़ी अच्छा था। हाँ ये आधा किलो का है, खोपड़ी पर रख लो, दिमाग दबा रहता है। चलो अब देखो, अब हम बात क्या करने वाले हैं। अब ये टॉपिक वैसे हो गया ख़त्म, हम थोड़ा सा रिवाइज करेंगे परसेंटेज वाला, ठीक है। बोर्ड मास का रूल चल रहा था वो खत्म हो गया, अब मैं बोर्ड मास का क्वेश्चन आज नहीं करवाऊंगा। अब तुम मुझे ये बताओ, मुझे ये बताओ जल्दी से फटाफट, संख्या संख्या 320 का बानबे परसेंट कितना है? चलो थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं परसेंटेज, इसमें मजा भी आती है और ये बड़ा इंपॉर्टेंट भी है। जल्दी बता दो क्या है। राहुल राजपूत, हम बहुत गजब पढ़ाते हैं जी। राहुल जी बहुत बहुत धन्यवाद, दिल से शुक्रिया कि आप आए, थैंक यू। चलिए, और हाँ रेगुलर क्लास देखिए, सुबह पाँच बजे से प्रत्येक दिन, सुबह पाँच से छः और रात को नौ से दस। आज ये क्लास थोड़ा लेट में शुरू हुई थी इसलिए लेट तक चल रही है, बाकी सुबह पाँच से छः तक होती है, ठीक है। हमारी कोशिश होगी अब खींच देंगे सात बजे तक, टेंशन मत लेना तुम, ठीक है। सुबह पाँच से सात बजे तक चला देंगे, नहीं आठ बजे तक चला देंगे, लेकिन आप लोगों की संख्या बनी रहनी चाहिए बरकरार। जल्दी से जल्दी पूरा मैथ सीख जाओ, मैथ की वजह से कहीं भी कोई प्रकार की मुसीबत ना आए कि ऐसा ना हो मैथ की वजह से आपका सिलेक्शन नहीं हो रहा है। देखो आगे बढ़ो, कोई जवाब नहीं दे रहा है इसका आंसर। भाई तुम सभी लोग खच्चर ही बसे हो का? देखो मैं बता देता हूँ, कोई बताएगा? हाँ, हिमांशु कुशवाहा ने जवाब दिया। भाई हिमांशु जी बहुत बहुत धन्यवाद। अभी रवि शंकर भी बता रहा है, ठीक है। आगे चलो फटाफट, आगे बढ़े, चलो चलो चलो, ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। देखिए बच्चे 320 का बानवे परसेंट करना है तो 320 गुणा ये 92 और परसेंटेज का चिन्ह हटा करके बचवा 100 से भाग कर देते हैं बाबू, बस यही करते हैं, ये ऐसे ही परसेंटेज निकालते हैं हम लोग। इसी तरह से बहुत ही सिंपल है, आसान है, मज़ेदार है। चलो एक शून्य से एक शून्य काट दो और ये 10 हो गया, ये लो, और ये लेकिन बड़ा लंबा हो जाएगा, ये 32, ये 92 और ये 10। अभी अगर हम इसको ना काटें, ऊपर का ऊपर गुणा कर दें नीचे, तो ये बहुत बड़ा हो जाएगा, इसलिए इसको काटना जरूरी है। दो से काट दें, हम्म, दो पंचे दस, और किसी से कटेगा ही नहीं, दो चौक आठ, दो छंग बारह, छियालीस का बत्तीस में गुणा करो और पाँच से भाग करो, कितना आएगा भाई? कैलकुलेशन तो तुम सभी लोग कर सकते हो, 28.4 आएगा क्या? सब यही बता रहे हैं, ठीक है, जल्दी से कर लो इसको, तो कर ही लोगे आप लोग, कैलकुलेशन तो कर ही लेते हो, जल्दी करो फटाफट। छियालीस का बत्तीस में गुणा करो, मैंने आपको ट्रिक बताया था कैसे करना है, ठीक है भैया, बिल्कुल। जेपी भाई, डिम्पल कुमारी आ गई आप, चलिए ठीक है, हो गया, पांच से भाग कर लो जितना भी आ गया। चलो भाई ठीक है, ये अट्ठाईस अट्ठाईस जो बता रहे गलत है, अरे गधों गलत है तुम्हारा, ये twenty nine two nine four point something आएगा, फोर आएगा लगभग, क्या आएगा, हाँ इतना आएगा, ये टू नाइन फोर पॉइंट फोर आएगा। अरे ऐसे समझ लो यार, तुम लोग थोड़ा सा बुद्धि का प्रयोग करो, जो अट्ठाईस साढ़े अट्ठाईस बता रहे, अरे गधों ये सोचो ये टोटल कितना है, तीन सौ बीस है ना, तीन सौ बीस का बानवे परसेंट बोल रहा है, तीन सौ बीस का बानवे परसेंट यानी केवल आठ परसेंट बचा है कम, नहीं तो तीन सौ बीस हो जाता। हाँ, यानी दो सौ चौरानवे रुपए और चालीस पैसे, इसका मतलब ये हुआ। या फिर अगर अंक में ले लो मार्क्स में तो दो सौ चौरानवे रूप मतलब नंबर और पॉइंट में फोर जीरो नंबर। समझ में आया ना? ये करेक्ट आंसर है। कुछ गधे ऐसे हैं twenty eight twenty eight twenty eight बता रहे हैं। अबे भाई थोड़ा सा दिमाग का प्रयोग तो करो ना यार, इतना कर लो किच्ची भर का दिमाग का प्रयोग कि ट्वेंटी एट किस दशा में होगा, कैसे होगा। तीन सौ बीस का आखिर बानवे परसेंट ट्वेंटी एट होगा, हद है यार, क्या कहूँ। चलो आगे बढ़ते हैं, समझो समझो समझो, सोचो समझो, हाँ बचो नशे से, जीवन जी लो बड़े मजे से। चलो।
अब चलो देखो थोड़ा सा आसान आसान हम लोग करते हैं। ये सब मैं पढ़ा दिया हूँ परसेंटेज वाला। आज आपका बोर्ड मास का रूल हो रहा था और बोर्ड मास का रूल में मैंने पूरा क्वेश्चन करवा दिए हैं। दो तीन टाइप के मैंने पढ़ा दिया कई लेवल में, आप लोग समझ गए होंगे। अब फिर भी जो नहीं समझे उनके तो फिर भगवान ही मालिक है। अब आगे क्या कहें। गौतम जी आ रहा कुछ समझ में बच्चा, कुछ दिमाग में घुस रहा है? गौतम कुमार माँ का लाडला, ठीक है भैया, हर कोई माँ का लाडला है, हर कोई माँ का लाडला है अपने, कोई भी गड़बड़ नहीं है भाई। चलो ठीक है, इधर समझो, अर्चना राय, ठीक है। अब चलो संख्या 515 का बानबे परसेंट बताओ। ये बानबे परसेंट बड़ा गड़बड़ है ना, इसका नब्बे परसेंट ले लूं, चलो जाने दो, आसान हो जाएगा। कितना आएगा? हम्म चंदन कुमार जी बताइए, जवाब दीजिए। प्रतिभा केसरवानी, कैलाश यादव, सभी बच्चे बताओ भाई। रिजवान अली, वंदना भारती, मुझे नहीं आया। वंदना जी आपने पिछली क्लासों को नहीं देखा है, पिछली क्लासों में मैंने ये पढ़ाया था, इस वजह से आपको नहीं आया, तो कोई दिक्कत नहीं है, आएगा, थोड़ा सा रुक जाओ ना, आज तो मैं इसको समझा के ही छोड़ूंगा, टेंशन मत लो। हाफिज जंगीर, बलबीर चौहान, देखो जितने भी नए साथी जुड़े हैं तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करें, देर ना करें, फटाफट सब्सक्राइब करें जल्दी से। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, एकदम फ्री, जैसे लंगर मिलता है उसी तरह से फ्री में, कुछ नहीं लगने वाला है। तुरंत सब्सक्राइब करो, फटाफट ठोको सब्सक्राइब। इसको थोड़ा जूम कर लो, आ, थोड़ा रुक जाओ, जूम कर देता हूँ और बढ़िया दिखेगा, सुंदर दिखेगा। रुक जा भाई, अरे बैटरी गई यार, कैमरा की बैटरी डिस्चार्ज हो गई, तुम लोग कहाँ हो? आ, आ, बैटरी गई, बैटरी गई। अच्छा हुआ कि हम आ गए, नहीं तो ये बंद होने वाली थी। अच्छा हुआ कि हम आ गए। चार्जिंग खत्म, बैटरी एकदम खत्म, बैटरी खत्म, चार्जिंग खत्म, मतलब कैमरा की बैटरी डिस्चार्ज हो गई। ये लो, ये लो, थोड़ा जूम कर दिया, आप सुंदर लग रहा है, ठीक है, नो प्रॉब्लम, डोंट वरी, कोई दिक्कत नहीं है बच्चे। चलो आगे बढ़ते हैं सुंदर सुंदर स्टूडेंट्स के साथ। सुंदर का मतलब आप अच्छे हो, इसका गलत मतलब ना निकालना। हाँ चलो, अरुण जी बहुत अच्छे भाई, वेरी गुड। दिनेश, पंकज, विकास, अमरेश, संतोष, पूजा, हिमांशु, अंकिता, सुधांशु, अंकित, रोशन, सुधांशु, और कौन कौन है भाई? एक ही जैसे नाम है कई लोगों के, पता नहीं आप लोग कहाँ से आए हो। चलो ठीक है, अच्छी बात है, आप लोग बहुत अच्छे हो, काफी अच्छे हो। चलो देखो, समझो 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 समझो, ठीक है।
नब्बे परसेंट करना है ना, तो ये मान लो इसके लगभग करीब ही होगा, लगभग इसके करीब ही होगा। तो भैया हो करते कैसे हैं वो समझ लो। 515 और 90 परसेंट करना है, गुणा का चिन्ह लगाओगे बस, परसेंट का चिन्ह लगाओगे, लेकिन हम परसेंट नहीं लगाएंगे क्योंकि हमें क्या करना है ना, हमें क्या करना है, हमें परसेंट हटाना है, तो 100 से भाग कर देंगे बस। ये लो हो गया ना, कितना आसान है, बहुत आसान है यार, इससे आसान मैं क्या कहूँ, इससे आसान तो कुछ होता ही नहीं है। हाँ लाइट नीचे थोड़ा डिस्टर्ब करती है मुझे ऐसा लग रहा है। हम्म कहीं से चमक वमक आती है हल्का फुल्का, जाने दो छोड़ो, इतना देखना भी नहीं हमें। एक शून्य से एक शून्य काट दो बचवा, पांच से इनको काट दो बबुआ, पांच दूना दस, नहीं काटेंगे अब हम, अब हम नहीं काटेंगे, अब इनको काटना खतरनाक है। देखो देखो देखो, एक मिनट रुक जाओ भाई, एक जीरो से एक जीरो काटेंगे बस, बाकी दस को नहीं काटना, बिल्कुल छेड़ना नहीं इसको। अब ये हो जाएगा पाँच सौ पंद्रह गुणा नौ बटा दस, ठीक है, इसमें कोई मुसीबत नहीं ना, कोई परेशानी नहीं ना। चलो गुणा कर लो, नौ पच्चीस पैंतालीस, हासिल आया कितना चार। भाई इसकी भी बैटरी गई, थोड़ा सा रुक जाओ। आ, ये सारे सिस्टम जो है ना एनर्जी मांगते हैं। आ, चलो वर्क करते हैं तो एनर्जी मांगते हैं ये, देखो समझो, ठीक है। नौ पचे पैंतालीस हासिल चार, नौ एक कम नौ, चार तेरह तीन हासिल एक, और नौ पचे पैंतालीस एक छियालीस, ठीक है। फोर्टी सिक्स और थ्री फाइव आ रहा भैया, फाइनल में कितना आएगा, एक अंक पे दशमलव आ जाएगा बचवा, तो चार सौ तिरसठ दशमलव पचास, यानी अगर रुपया में बात करें तो चार सौ तिरसठ रुपये पचास पैसे इसका सही आंसर है। भाई रामचंद्र सिंह जी ने बिल्कुल सही बताया है। आशुतोष शुक्ला, सतवीर मेहरा, पूजा कुमारी गलत है, पूजा कुमारी गलत है। मतलब तुम लोग इतने बड़े गधे हो कि दशमलव ही नहीं लगा रहे हो। अबे इसमें पॉइंट रहेगा बीच में। हाँ, अरे ये कौन से इतिहास भूगोल में लिखा है कि 515 का 90 परसेंट ये छियालीस पैंतीस हो जाएगा? हाँ, मतलब कोई मतलब ही नहीं मैथ का, सारा रूल तोड़ दिए तुम लोग कि 515 का 90 परसेंट छियालीस हो जाएगा और 35 यानी 4000 से ज्यादा हो जाएगा। कमाल है। चलो अर्चना यादव, तमीज, ओके गेमिंग, पूजा कुमारी, सभी को समझ में आ रहा ना? देखो साइड में थोड़ा कट जा रहा है, मैं उसको दिखा देता हूँ जो साइड में कट रहा है। आ, साइड में, साइड में भाई कट रहा है थोड़ा सा, रुक जा भाई, ये लो, ये लो, वो भी दिख गया ना जो कट रहा था। चलो।
ठीक है, सब कुछ मस्त चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है बच्चा। एंजल सिंह, आपका कमेंट सब हाइड हो जा रहा है, पता नहीं कौन सी ऐसी दुश्मनी है आपसे। आपसे निवेदन है आप कुछ थोड़ा चेंजिंग करिए, अपनी ईमेल आईडी, अपना नाम कुछ बदल के आइए। चलिए अब आप लोग इस तरह का सारा प्रश्न कर लेंगे, मुझे पूरा उम्मीद है कि आप लोग कर लेंगे और कर भी लोगे, मुझे मालूम है। तो साथियों ये क्लास एवरीडे होती है सुबह पाँच से छः के बीच में और रात को होती है नौ से दस के बीच में। आप लोग रेगुलर आएँ और पढ़ें। एक मिनट और सुन लें, जो बच्चे कंप्लीट मैथ सीखना चाहते हैं, हाँ, जो बच्चे कंप्लीट मैथ सीखना चाहते हैं और जल्दी से जल्दी पढ़ना चाहते हैं, वो PVR Study का एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड करें और क्लास को ज्वाइन करें। अरुण बच्चा तुम्हारी भी बेइज्जती करेंगे मिस्टर अरुण, ठीक है, गलत उत्तर बताओगे तो टेंशन मत लो। चलो ये नंबर नोट कर लें जो हमारी प्रीमियम क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं, मतलब कि घर बैठे जल्दी से जल्दी कम समय में पूरा मैथ सीखना चाहते हैं, वो ये नंबर नोट कर लें। यानी आपको हम 30 से 45 दिन में पूरा कंप्लीट बेसिक सिखाएंगे, ये हमारी गारंटी होगी, मात्र 30 से 45 डेज में। इसके लिए आपको हमारी प्रीमियम क्लास ज्वाइन करना होगा। अगर आप चाहते हैं तो कर लें, अगर नहीं तो कोई ज़बरदस्ती नहीं है, ठीक है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस नंबर पर संपर्क करिए, इस पे आपको पूरी बात बताई जाएगी प्रीमियम क्लास की। जैसे मैं सुविधाएं बता देता हूं, इसमें आपको पूरा कंप्लीट basic_ganit हम जल्दी से जल्दी दे देंगे, मतलब कि क्लास ज्वाइन करने के पंद्रह दिन के अंदर लगभग हम आपको पूरा मैथ दे देंगे, बेसिक पूरा कॉन्सेप्ट कक्षा दस तक सब इकट्ठा PVR Study के ऐप में, ठीक है। कहाँ पे? PVR Study के ऐप में। और फिर आपका जब मन करे तब पढ़ो, चाहे सुबह पढ़ो, शाम पढ़ो, रात पढ़ो, चाहे जब पढ़ो। आपको पता है कि PVR Study में जो लाइव वाले बच्चे हैं वो हर दिन नहीं आते हैं टाइम टाइम पे, क्यों पता है? क्योंकि वो बच्चे प्रीमियम क्लास ले लेते हैं। तो प्रीमियम क्लास में ये बाध्यता नहीं है कि तुम लाइव आओ या टाइम पे आओ, पढ़ो, चाहे जब पढ़ो और चाहे जितना पढ़ो। ये नहीं कि मैं एक घंटा पढ़ा रहा हूँ तो तुम एक ही घंटा पढ़ोगे, नहीं, उसमें पूरा कोर्स इकट्ठा मिल जाता है, चाहे पांच घंटा पढ़ो चाहे आठ घंटा पढ़ो, ठीक है। बात समझ में आया ना? तो ये चीज है उसमें। और हाँ, इसमें अगर जैसे कोई क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा है प्रीमियम कोर्स में, तो आप हमसे डायरेक्ट व्हाट्सएप पे पूछ सकते हो, व्हाट्सएप पे डायरेक्ट पूछ सकते हो। लेकिन अगर आप यूट्यूब पे देखोगे तो यूट्यूब पे भी हमारी फ्री क्लासें चलती हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, देखो फ्री वाला मैं भी बता दे रहा हूँ। फ्री वाले के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है और बेल आइकन ऑन करके रखना है, यानी नोटिफिकेशन की बटन को ऑन करके रखना है। रेगुलर लाइव देखना टाइम से, टाइम के बाद क्लास नहीं मिलेगी। सुबह छः से पाँच से छः, सॉरी सुबह पाँच से छः, रात के नौ से दस के बीच में आओ और पढ़ो। लेकिन अगर आप प्रीमियम वाला लेते हो तो इसमें हम आपको पहली क्लास से देंगे, एकदम शुरू से, इसके पीछे जो पढ़ा दिया सब मिलेगा, इसके बाद जो पढ़ाएंगे वो सब मिलेगा। लेकिन फ्री में क्या है, जो पढ़ा रहे हैं यही मिलेगा। अब भैया इसके पीछे वाली क्लास हम आपको कहाँ पे देंगे? हाँ, एक ऑप्शन है फ्री वाले में भी पिछली क्लास देखने का, वो क्या है कि आप सभी PVR Study का जो Telegram channel है वो ज्वाइन कर लें, ठीक है। जिनको भी फ्री पढ़ना है PVR Study का Telegram channel ज्वाइन करें। देखो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई होगी बबुआ, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, सभी बच्चे PVR Study का Telegram channel जरूर ज्वाइन कर लें, ठीक है। Telegram channel जरूर ज्वाइन कर लें।